गजानना स्री गणराया, आधी वंदू तुझा मोर या, बाप्पाम सब के आरद्य देवत है दोस्तो किसी भी मंगलकारी की शुरुवात स्री गणिश ऐसे ही होती है इनका मोस्ट फेवरेट मोदक ही है इसलिए आज के दिन बाप्पा को मोदक का नेवेद्द चड़ाते है और कहा जाता है कि इससे मनो कामना ये पुरी होती है गनिश चतुत्ती के हरदिक शुप कामना है दोस्तो इसे आवसर पर मैं उकड़ी के मोदक याने क्या स्टिम मोदक बनाने जा रहे हूँ मैं आपको छे अलग-अलग प्रकार के क्रियेटिव मोदक दिखाने जा रहे हूँ तो ये वीडियो पूरा देखना स्किप मत करना दोस्तो ये फर्माईश आई थी सुप्रिया सराटे मुंबई से थैंक्स सुप्रिया ये रिसीप आपके लिए है तो पहले इंग्रिडेंस देखते हैं यहाँ पर महिने विलाइची पाउडर साल्ट ड्राइब फ्रूट्स बटर ओईल किसा हुआ गूड किसा हुआ फ्रेश नारियल ये सब स्टपिंग के लिए हैं अभी कवर के लिए इंग्रिडेंस हैं यहाँ पर महिने सॉल्ट देसी घी चावल काटा और पाने ये सब हो गए इंग्रिडेंस अभी हम बनाते हैं स्टपिंग अभी मैं गरम कड़ाई में देसी घी डाल रहे हूँ उसके बाद उसमें मैं गूड डाल रहे हूँ ग्यास की फ्लेम एकदम लो होनी चाहिए गूड मेल्ट हो गया अभी मैं उसमें किसा ओवा नारेल डाल रहे हूँ इसे मैं अच्छे से मिक्स कर रहे हूँ अच्छे से मिक्स होने के बाद उसमें मैं विलाची पावडर डाल रहे हूँ और थोड़ा सा नमक डाल रहे हूँ नमक ओप्शनल है अभी मैं इसमें ड्राइप फ्रूट से आड़ कर रहे हूँ और उसे अच्छी तरह से मिक्स कर रहे हूँ जब तक नारेल का पानी इसमें सुक ने जाए तब तक ये पानी अपना सुक गया अभी मैं इसे बावल में निकाल रहे हूँ दोस्तो ध्यान में रखना स्टपिम में थोड़ा भी पानी नहीं रहेना चाहिए अभी मैं इसे साइट में रख रहे हूँ अभी मैं मोदक के कवर के लिए अटा रेड़ी कर रहे हूँ मैंने यहाँ पर गरम कड़ाई में एक वाटी पानी डाला है अभी मैं इसमें थोड़ा सा सॉल्ट और थोड़ा सा घी डाल रहे हूँ यहाँ पर मैं प्रमान बता रही हूँ एक वाटी पानी में एक वाटी आटा डालना है जादा नहीं ज्यादा डालेंगे तो मिश्रन सुखा हो जाएगा और मोदग बनाते समय अच्छे से मोड भी नहीं होगा अभी मैं ग्यास बंद कर रहे हूँ और इसे अच्छे से मिक्स करके उसमें गुठलिया रहती है वो मैं अभी फोड रहे हूँ ये मिश्रन में मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल के गुण रहे हूँ अभी मैं इसे एक परात में निकाल के गर्मा गर्म इसे गुणूंगी गुणते समय हाथों में थंडा पानी लगाना है और इसे गर्मा गर्म ही गुणना है तभी मोदग का शेप आएगा कंट्यूनी इसे 10 मिनिट तक गुनना है दोस्तो जितना ज़्यादा गुनोगे उतना मोदग का शेप अच्छा आएगा 10 मिनिट अच्छे से गुनने के बाद इसे मैं एक गिले कपड़े में ढख रहे हूँ गिला कपड़ा इसलिए ताकि मोदग बनाने के समय आटा सुखे ना जैसे रोटी का आटा गुनते है वैसे इसे गुनना है कि मैं पहला शेप दिखा रहे हूँ मोदग का ऐसा वाला पहले मैं हाथ में पानी लगाती हूँ थोड़ा सा मिश्रन हाथ में लेके इसका मैं गोला बना रही हूँ गोला बनाने के बाद गोले को बीच में अंगुठे से प्रेस करना है और दूसरे हाथ से इसे किनारों से प्रेस करेंगे हलके हाथों से इसकी एक कटोरी बनाऊंगे इसके किनारे क्र्याक होते हैं तो इसको ठिक करेंगे थोड़ा सा पानी हाथों में लगा कर देखें कटोरी बना के हो गई अभी मैई इसमें फिलिंग भर रही हूँ नहीं इसमें ज़्यादा फिलिंग भरनी है नहीं कम फिलिंग भरनी है मीडियम फिलिंग भरनी है एक उंगली का अंतर रखकर सारे पीच बनाएंगे और हलके हतों से सारे पीच इकटा करेंगे इस तरह इसे जोईन करेंगे और यह हो गया हमारा मोदक तैयार अभी मैं एक प्लेट में घी लगा के यह हमारा मोदक उसमें रख रही हूँ इससे क्या होगा मोदक चिपकेंगी भी नहीं और क्रैक भी नहीं होंगे अभी मैं मोदक का दूसरा शेप दिखा रही हूँ डबल डेकर या इसा वाला आटे को गोल गोल बनाएंगे गोले को बीच में अंगुठे से प्रेस करेंगे और दुसरे हाथ से किनारों से प्रेस करेंगे हलके हाथों से इसकी एक कटोरी बनाएंगे इसकी किनारी क्र्याक होते तो इसकी इसको ठीक करेंगे इसमें हम फिलिंग भरेंगे एक उंगली कटोरी के अंदर और दो उंगलिया कटोरी के बाहर रखकर इसे पीच बनाएंगे एक उंगलिया अंतर रखकर सारी पीच बनाएंगे अलके आतों से सारी पीची कट्टा करेंगे इस तरह इसे जोईन करेंगे अभी यहाँ पर थोड़ी कसरत हैं दोस्तों और इससे मैं बड़ी कटोरी बनाओंगी देखे ये जॉइन कटोरी बन गई अगर लगता है एक क्रैक हो गए है तो हथ से पानी लेके ठीक करना है अभी मैं इसमें फिलिंग डाल रही हूँ एक हुंगली कटोरी के अंदर और दो उंगलिया कटोरी के बाहर रखकर इसे पिच बनाएंगे एक हुंगलियों का अंतर रखकर सारे पिच बनाएंगे और हलके हतों से सारे पिच इकट्टा करेंगे इस तरह इसे जॉइन करेंगे यह हो गया हमारा डबल डेकर मोदक तैयार बिज़ बिज में जब भी लगता है हतों में पानी लगाती रहना देखिए कितना सुन्दर दिख रहा है डबल डेकर मोदक अभी मैं तिसरा शेप दिखा रही हूँ पोटली मोदक वैसे ही आटे का गोला बनाएंगे गोले को बीच में अंगुटे से प्रेश करेंगे दूसरे हस से किनारों से प्रेश करेंगे हलके हतों से इसकी एक कटोरी बनाएंगे इस किनारे में क्रैक होते हैं वो ठीक करेंगे इससे हम फिलिंग भरेंगे एक उंगली कटोरे के अंदर और दूसरी उंगली या कटोरे के बाहर रखकर इसे पिछ बनाएंगे एक उंगली यांतर रखकर सारे पिछ बनाएंगे और हलके हतों से सारे पिछ इकटा करेंगे इस तरह से इसे जॉइन करेंगे हलके हातों से करना है दोस्तों क्योंकि निचे से ज़्यादा मोड़ना है और इसे थोड़ा सा फ्लावर जैसा शेप करके यह हो गया हमारा पोटली मोदक देखें यह कितना सुन्दर दिख रहा है अभी मैं चौथा शेप दिखा रहे हूँ लोटस मोदक वैसे ही आटे को गोला बनाएंगे गोले को बीच में अंगोटे से प्रेस करेंगे और दूसरे हात से इसे किनारों से प्रेस करेंगे हलके हातों से इसकी कटोरी बनाएंगे इसके किनारे क्राक होते हैं तो इसको ठिक करेंगे और इसमें हम फिलिंग भरेंगे एक उंगली कटोरी के अंदर और दो उंगलीया कटोरी के बाहर रखकर इसे पिछ बनाएंगे एक उंगली अंतर रखकर सारे पिछ बनाएंगे और हलके हतों से सारे पिछ इकटा करेंगे इस तरह इसे जोइन करेंगे जोइन करने के बाद अभी यहाँ पर कसरत है दोस्तो यह हो गया हमारा मोदग तयार उपर अंगुठा और नीचे उंगली रखकर इसे हलके से दबाना है ऐसे एक उंगली का अंतर रखकर इसकी पंखुडिया बनाएंगे बिच बिच में हाथ को पानी लगाना है और इसके एक दम हलके हतों से बनाना है कि ऐसे अलग तरीके से बनाएंगे तो बापा भी खूश होते है और हम भी देखें लोटस की तरह कितना अच्छा दिख रहा है यह हो गया हमारा लोटस मोदग तयार अब मैं पाच्छा शेप दिखा रहे हूँ लावर शेप देखें वही प्रोशीजर आटे को गोल बनाएंगे अंगुटे से प्रेस करेंगे एक कटोरी बनाएंगे और इसमें फिलिंग भरेंगे एक उंगलियों का अंतर रखकर सारे पीच बनाएंगे और इसी तरह ये जॉइंट करेंगे और ये हो गया मोदक तयार मैं जैसे बना रही हूँ वैसे ही बनाना अब यहाँ पर कसरत है उपर अंगुठा नीचे उंगली रखकर इसे हलके हतों से दबाते रहना है और इसकी एक एक पंखुडी बनाने है बिच बिच में हाथों में पानी लगाना है कि यह हाथों में चिपके न देखे सब पंखुडिया बना कर हो गई अबी मैं हर पंखुडी को नीचे से उपर दबाऊंगी देखे दोस्तों मैं जैसे बना रही हूँ आईसे ही बनाना आईसे ही सबी प्रकार की पंखुडिया बनानी है और यह हो गया हमारा फ्लावर मोदक तैयार कितना सुन्दर दिख रहे है न दोस्तों बिल्कुल फ्लावर की तरह अबी मैं चट्वा मोदक दिखा रही हूँ निरंजन मोदक याने क्या दिया मोदक देखे दोस्तों फिर से मोदक बनाना है आटे को गोल बनाएंगे गोले को बीच में प्रेस करेंगे और उसकी कटोरी बनाएंगे और उसमें फिलिंग भरेंगे और एक उंगली कटोड़ के अंदर और दूसरी उंगली कटोड़ के बाहर इससे पीच बनाएंगे और एक उंगली कांतर रखके हलके हतों से सारे पीची कट्टा करेंगे इसी तरह से इसे जोइन करेंगे अभी यहाँ पर कसरत है मोदक को नीचे से ज़्यादा उपर की तरह मोड़ना है वो भी एकदम हलके हाथों से उपर से मोड़के होने के बाद उसकी मैं एक छोटी सी कटोरी बनाऊंगी इसकी किनारे क्रैक होते हैं न दोस्तों तो हाथों में थोड़ा सा पानी लेके इसको ठीक करना है दिखें कटोरी अपनी तयार हो गई एक उंगली कटोरी के अंदर और दो उंगलिया कटोरी के बाहर रखकर इसका एक पीच बनाएंगे यह हो गए न दोस्तों बिल्कुल दिये जैसा यह हमारा निरंजन मोदक तयार इसी तरह ऐसे पाच दिया मोदक बनाएंगे उसमें तेल डालके और जोती डालके वो जलाएंगे न तो यह भगवान को पंचारती होता है देखें यह छे प्रकार के मोदक बना के हो गए अभी मैं एक गुजिया बना के दिखा रही हूँ यानि क्या करंजी दोस्ते ही घर पे आप स्वीट मोमुक की तरह ही बना के खा सकते हो देखें हाथ में एक गोला लेके उसकी अच्छी तरह से कटोरी बनाना कटोरी बनाने के बाद इसमें मैं स्टपिंग भर रही हूँ इसे मैं अभी आधे से मोड रही हूँ के मैजा इसा कर रही हूँ वैसे ही करना पहले मैं इसके कॉर्नर्स प्रेस कर रही हूँ हाथों में पानी लगा के इसे थोड़ा थोड़ा मैं दबा के इसको पूरी तरह से प्याक करूंगी अंगुठा उपर करके और एक उंगली नीचे रखकर इसे मैं मोड रही हूँ यह मैं पूरे कॉर्णर तक कर रही हूँ इसका डिजाइन पाइल की तरह होता है दिखने में बहुत ही अच्छा दिखता है देखे मैं जैसा बना रही हूँ वैसे ही बनाना ताकि यह चिपके नहीं तो यह हो गया हमारा गुजिया याने क्या करंजी मोडग तैयार आपको कुछ भी दिक्कत आती है देखे मेरे सब प्रकार के मोडग बना के हो गये है अभी मैं इसे स्टीम करूंगी पहले मैं जाली को घी लगा के लिए रही हूँ ताकि यह मोडग चिपके नहा अभी मैं इसमें एक-एक मोडग रख रही हूँ अभी मैं ने एक बड़े से पतेले में पानी बॉयल किया है अभी मैं पतेले के उपर मोडग की जाली रख रही हूँ और उपर से धकन दे रहे हूँ इसे मैं दस मिनिट तक हाई प्लेम पर स्टिम करूंगी दस मिनिट के बाद इसे मैं खोल रहे हूँ और ये हमारे मोदक तैयार और मैं इसे सर्विंग प्लेट में निकाल रहे हूँ देखे मेरे छे प्रकार के मोदग कितने प्यारे दिख रहे है देखे बीच में मैंने दिया भी जलाया है इसका हर एक शेप यूनिक और सुन्दर है तो कैसे लगे मेरे हस्सी बनाए हो है मुदग आप घर पे जरूर ट्राइ करना दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज सब्स्क्राइब करो और वेल आइकोन को दबाना मत बुलना ताकि मेरे लेटेस वीडियो देख सेथे